सूर्य हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सूर्य से ही हमें ऊर्जा मिलती है और साथ ही प्रकाश और गर्मी मिलती है। सूर्य के कारण ही यह धरती रहने के लिए एक सुखद जगह है। सूर्य के ना होने पर यह धरती एक बहुत ही ठंडा और अंधेरी जगह होती। सूर्य के कारण ही पृथ्वी पर जीवन संभव है। तो aaiye jante hain हमारे सूर्य के बारे में कुछ interesting facts. So let's begin. वैज्ञानिकों का मानना है कि किसी कारण नंगी आंखों से सूर्य ग्रहण देखने पर आप अपनी आंखों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। गैलीलियो और फैब्रिशियस ने सबसे पहले सूर्य पर काले धब्बे देखे थे। 23 जुलाई से 20 अगस्त 2009 तक चलने वाले घूर्णन का नंबर 2086 है। दूसरे शब्दों में 9 नवंबर अठारह सौ तिरपन से सूर्य अपनी धुरी पर दो हज़ार छियासी बार घूम चुका है। वैज्ञानिकों ने बीते 12 वर्षों से अधिक समय में सूर्य की सबसे तेज चमक सौर प्रज्वल दर्ज किया। यह वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में आधुनिक रिकॉर्ड शुरू करने के बाद आठवीं सबसे तेज चमक है। सूर्य के केंद्र में हर सेकंड 700 मिलियन टन हाइड्रोजन न्यूक्लियर विखंडन के कारण हीलियम में बदल जाते हैं। हाइड्रोजन न्यूक्लियर विखंडन के कारण उत्पन्न हुई शक्ति को प्रोटॉन कहा जाता है। सूर्य के हाइड्रोजन को खत्म होने में 5 अरब साल और लगेंगे। सूर्य का प्रकाश सूर्य के केंद्र में बनता है। सूर्य के केंद्र में बना हुआ प्रकाश प्रोटॉन कई हजारों सालों तक सूर्य के अंदर घूमता रहता है। हमारा सूर्य लगभग 70% हाइड्रोजन, 28% हीलियम तथा 1.5% कार्बन, ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन से बना है। धरती पर जीवन का मुख्य स्रोत सूर्य है। सूर्य से ही धरती पर हर प्रकार की शक्ति का अस्तित्व है। सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल इतना शक्तिशाली है कि 6 अरब दूर स्थित प्लूटो ग्रह भी अपनी कक्षा पर घूमता रहता है। सूर्य द्वारा छोड़े गए 800 अरब से ज़्यादा न्यूट्रॉन हमारे शरीर से केवल एक सेकंड में गुजर जाते हैं। वैज्ञानिकों का मानना है सूर्य की उत्पत्ति लगभग 4.6 अरब साल पहले हुई थी। सौरमंडल में स्थित सभी ग्रह सूर्य के चक्कर लगाते हैं। सूर्यमंडल को चलाने वाला मुखिया है सूर्य। सूर्य ज़्यादातर हाइड्रोजन और हीलियम से बना एक ग्रह है। यदि धरती पे आपका वेट एक केजी है तो वही सूर्य पे आपका वेट 27 केजी का होगा, क्योंकि सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल धरती से 27 टाइम्स ज़्यादा है। पृथ्वी से 109 गुना ज़्यादा सूर्य का व्यास तेरह लाख इक्यानवे हज़ार चार सौ किलोमीटर का है। सूर्य का वजन धरती के वजन से तीन लाख तीस हज़ार गुना ज़्यादा है। 100% सौरमंडल में सूर्य का द्रव्यमान 99.86 परसेंट है। प्रकाश रूपी प्रोटॉन सूर्य के अंदर ही घूमते रहने के बाद इस प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में मात्र 8 मिनट 18 सेकंड लगता है। यदि सूर्य के बीच से एक बूंद जितना भाग उठाकर धरती पर रख दिया जाए तो वह बूंद 150 किलोमीटर नीचे चली जाएगी। तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है सूर्य के प्रकाश की गति। सूर्य की आकाशगंगा के केंद्र से दूरी सत्ताईस हजार प्रकाश वर्ष की है। पृथ्वी को अपनी धुरी के समक्ष चक्कर पूरा करने में 24 घंटे का समय लगता है। वहीं सूर्य को अपनी धुरी के समक्ष चक्कर पूरा करने में 25 दिन का समय लगता है। Real sound of sun. सूर्य की एक घंटे की ऊर्जा को सोलर प्लेट के सहारे अगर बिजली में कन्वर्ट करें तो ये पूरी दुनिया एक साल तक बिजली की खपत को पूरा कर सकती है। सूर्य का प्रकाश एक वर्ष में 9.5 ट्रिलियन किलोमीटर की दूरी तय करता है। हमारे पृथ्वी पर औसतन प्रत्येक वर्ष पाँच बार सूर्य ग्रहण लगता है। सूर्य ग्रहण औसतन सात मिनट चालीस सेकंड से लेकर के बीस मिनट तक का हो सकता है। सूर्य के अंदर परमाणु संलयन रिएक्शन होता है, जो बिल्कुल हाइड्रोजन बम फूटने पर होने वाले रिएक्शन के जैसा होता है। आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।